कुछ महीनों से Haryana में BJP और JJP के बीच चल रहा टकराव शांत होता नजर नहीं आ रहा है। BJP JJP के कई बड़े नेता 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले गठबंधन टूटने तक की बात कह चुके हैं। इसी बीच अब कांग्रेस नेता Deepender Singh Hooda ने बड़ा बयान दिया है। तो क्या कहा है कांग्रेस नेता ने, देखिए पूरी खबर इस रिपोर्ट में। तीन राज्यों में BJP को जीत मिलने की खुमारी जल्द ही गायब होने वाली है। BJP को Haryana में जोरदार झटका लगता दिखाई दे रहा है। खबर है कि Haryana में BJP की सरकार कभी भी गिर सकती है। JJP और BJP के गठबंधन को लेकर कई सवाल उठ रहे थे। Haryana में BJP और JJP के गठबंधन टूटने की कई खबरें भी आ रही थी। कांग्रेस नेता Deepender Singh Hooda ने प्रदेश में चल रही डबल इंजन की सरकार को लेकर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि BJP JJP में समझौता तोड़ने का अघोषित समझौता हो गया है। उन्होंने ये भी कहा कि अगर पिछले चुनाव में BJP के खिलाफ JJP को मिले सारे वोट कांग्रेस को मिलते तो 2019 में कांग्रेस की इकसठ सीट आती। पिछली बार जमुना पार का नारा देकर BJP के खिलाफ वोट मांगने वाले इस बार फिर वेश बदलकर जनता के पास वोट मांगने आएंगे, लेकिन Haryana की जनता जागरूक है। वो जनमत का सौदा करने वाले सौदेबाजों को इस बार करारा जवाब देगी। बहरहाल अब कांग्रेस नेता की बात में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला समय ही बताएगा। db live ki report.